हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, डायबिटीज़ आज के दौर में एक कॉमन बीमारी हो चली है। जो डायबिटीज़ के मरीज हैं उन्हें अक्सर चक्कर आने की शिकायत रहती है। दोस्तों, बढ़े हुए ब्लड शुगर लेवल और नॉर्मल स्तर से कम ब्लड शुगर लेवल दोनों ही स्थिति में आपको चक्कर आ सकते हैं। नॉर्मल स्तर से खराब ब्लड शुगर लेवल की स्थिति में आप बेहोश भी हो सकते हैं। इसे डायबिटिक कोमा कहा जाता है और ये स्थिति आपके लिए जानलेवा भी हो सकती है। ऐसे में डायबिटीज में चक्कर आने की ये स्थिति कैसे पैदा होती है, जिस दौरान आपको चक्कर आते हैं, शरीर कैसे रिएक्ट कर रहा होता है, इस स्थिति से आप कैसे बच सकते हैं, खुद को कैसे बचा सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको ये बेहद अहम जानकारी दूंगी। दोस्तों, डायबिटीज एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपका ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल से ज़्यादा रहता है। बढ़े हुए ब्लड शुगर लेवल को कम करने के लिए कई तरह की दवाई, गोली और इंसुलिन के इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। डायबिटीज़ के कई मरीजों को चक्कर भी आते हैं। चक्कर आने के कई कारण हो सकते हैं। मसलन अगर ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल से बहुत ज़्यादा हो जाए तो इस स्थिति को हाइपरग्लाइसेमिया कहा जाता है। इस स्थिति में भी आपको चक्कर आ सकते हैं। अगर ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल से कम हो जाए तो इस स्थिति को हाइपोग्लाइसेमिया कहते हैं। इस स्थिति में चक्कर आ सकते हैं। दिमाग या दिल का दौरा पड़ना, जिसे स्ट्रोक भी कहा जाता है, ऐसी स्थिति में भी डायबिटिक मरीजों को चक्कर आते हैं। डायबिटीज में ज़्यादा शराब के सेवन करने से भी चक्कर आते हैं। डायबिटीज के मरीजों को चक्कर आने के और भी कई कारण हो सकते हैं जिनका उनके शरीर के ब्लड शुगर लेवल से कोई संबंध नहीं होता, जैसे कि अनेमिया या शरीर में खून की कमी होना। कई कान की बीमारियों में भी चक्कर आ जाते हैं। मैनियर्स डिसीज के मामलों में भी चक्कर आ जाते हैं। कई बार आपका बीपी कम हो जाए तो ऐसी स्थिति में भी चक्कर आ जाते हैं। अगर आपका शुगर लेवल नॉर्मल से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो आप कुछ लक्षण महसूस करेंगे, जैसे बहुत ज़्यादा प्यास लगना, मुंह सूखना, बार बार पेशाब आना, बहुत तेज़ दिल की धड़कन होना, जी मिचलाना और उल्टी आना। अगर आप इनमें से कोई भी लक्षण महसूस करते हैं तो आप तुरंत अपना ब्लड शुगर चेक करें। अगर वो बढ़ा हुआ आता है तो अपने डॉक्टर के बताए गए तरीके के अनुसार दवाइयाँ लें। अगर दवा या इंसुलिन लेने के लिए कुछ समय बाद भी आपको आराम नहीं मिलता और चक्कर जैसा महसूस होता है तो तुरंत किसी अस्पताल में जाकर दिखाएं। इस तरह से चक्कर आना मरीज को डायबिटिक कोमा में भी पहुंचा सकता है। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि आप डायबिटीज़ के इलाज के लिए जल्द से जल्द सही कदम उठाएं। आइए अब डायबिटीज़ की एक और स्थिति के बारे में बात करते हैं। डायबिटीज़ में ब्लड शुगर लेवल कम होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे नियमित रूप से भोजन न खाना, इंसुलिन ठीक मात्रा में न लेना, बहुत ज़्यादा व्यायाम कर लेना, ब्लड शुगर लेवल कम होने पर भी आप कुछ लक्षण महसूस करेंगे, जैसे कि चक्कर आना, पसीना आना, कमजोरी महसूस करना। ये सब लक्षण महसूस करने पर तुरंत अपना ब्लड शुगर चेक करें और अगर वो नॉर्मल से कम आता है तो कोई मीठी चीज़ जैसे टॉफ़ी, चॉकलेट या चीनी खा लें। अगर ये लक्षण फिर भी ख़त्म नहीं होते तो तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाएं। डायबिटीज़ में बढ़ा हुआ शुगर धीरे धीरे हमारे शरीर के अंगों जैसे दिल, किडनी, दिमाग को नुकसान पहुंचाकर उन्हें खराब कर देता है। इससे मरीज को दिल या दिमाग का दौरा भी पड़ सकता है। ऐसे समय में मरीज को चक्कर आएंगे और वो बेहोश भी हो सकता है। अगर कोई भी मरीज बेहोश हो तो उसे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाए। ऐसा करने में देरी मरीज की जान को खतरे में डाल सकती है। अगर आपके शरीर के सेल्स शुगर को इस्तेमाल न कर पाए तो वो शरीर फैट या प्रोटीन इस्तेमाल करने लगते हैं। ऐसा करने से ब्लड में कुछ विषैले पदार्थ यानी कीटोन बनने लगते हैं। ये कीटोन पेशाब में भी निकलना शुरू हो जाते हैं। शराब का सेवन करना आपके ब्लड शुगर लेवल को अनजान रूप में प्रभावित कर सकता है। इससे शुगर लेवल भी बढ़ सकता है और घट भी सकता है। इसलिए अगर आपको डायबिटीज़ है तो शराब का सेवन सोच समझ कर ही करें और ऊपर बताए गए हुए कोई भी लक्षण आने पर तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाएं। हमारे शरीर में खून ही सारे पोषक तत्वों को सभी अंगों तक पहुंचाता है। अगर खून की कमी हो जाए तो ये सारे पोषक तत्व और ऑक्सीजन हमारे अंगों तक नहीं पहुंच पाएंगे। ऐसे में मरीज को बहुत कमजोरी महसूस होगी। अगर ऑक्सीजन दिमाग तक ना पहुंचे तो मरीज को चक्कर जैसा महसूस होगा और वो बेहोश भी हो सकता है। ऐसे में मरीज को अस्पताल लेकर जाए और वहां पर उनके खून की कई जांच की जाएगी, जिससे पता चलेगा कि क्या तकलीफ है। और अब बात करते हैं कान की। हमारे कान हमें सुनने में तो मदद करते ही हैं, लेकिन उनका काम सिर्फ वही नहीं है। हमारे कान हमारे शरीर का संतुलन बनाए रखने में भी इस्तेमाल होते हैं। इसलिए कई कान की बीमारियां जैसे बीपीवी, मेनियर्स डिसीज, जिससे कान को ये संतुलन बनाने में भी तकलीफ होती है, उनसे भी आपको चक्कर आ सकते हैं। इन बीमारियों में चक्कर आने के साथ साथ कुछ लक्षण भी होते हैं, जैसे कान के अंदर लगातार कुछ आवाज़ सुनाई देते रहना, कान में दर्द होना। दोस्तों, आपको चक्कर बीपी कम होने पर भी आ सकते हैं। लो बीपी चक्कर आने का एक बहुत ही आम कारण है। जैसे में आप या तो खुद बीपी चेक कर लें और कम आने पर मरीज को पानी पिलाएं और लिटा दें या उसे अस्पताल ले जाएं और उसके आगे का इलाज वहीं होने दें। अगर आपको ऐसे लक्षण महसूस होते हैं तो किसी कान के डॉक्टर को दिखाएं, वही आपको आगे के इलाज के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अगर आप भी डायबिटीज़ के मरीज़ हैं और आपको भी इस तरह चक्कर आते हैं तो अब आप जानते हैं कि चक्कर आने के क्या कारण हो सकते हैं। अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको अपने ब्लड शुगर को नॉर्मल से कम या ज़्यादा ना होने देने के लिए बहुत सावधान रहना चाहिए। अगर इस वीडियो में बताए गए कोई भी लक्षण आपको महसूस होते हैं तो उन्हें हल्के में कभी ना लें। ऐसा करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है। जल्दी से अपने डॉक्टर को दिखाएं और उनके इलाज का पालन करें। आज के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी। आप स्वस्थ रहें, खुश रहें। नमस्कार।